एक ऐसा नाश्ता है जो सबको बहुत पसंद आता है, आ, kachori. अब आप वो प्लेन kachori खाएं, आलू की सब्ज़ी या छोले की सब्ज़ी के साथ, या फिर आ, भरी हुई kachori जैसे pyaz ki kachori है, पिट्ठी वाली kachori है, स्पाइसी चटनी के साथ। अब आप बनारस में हो, Rajasthan में हो, गुजरात में हो, पंजाब में हो, यूपी में हो, हर जगह आपको kachori ज़रूर मिलेगी। और ये एक फेवरेट नाश्ता है और एक ऐसा नाश्ता जो ना सिर्फ ब्रेकफास्ट वाला नाश्ता है बल्कि शाम का नाश्ता भी है। इनफैक्ट ऑल डे आप कभी भी खा सकते हैं kachori. तो आज हम बनाने वाले हैं khasta kachori with onion stuffing. देखिए, khasta kachori बनाने के लिए हमें सबसे पहले kachori का डो बनाना है, प्याज की फिलिंग बनानी है, उसके बाद उसे हमें फ्राई करना है। अब डो बनाने के लिए हम मैदा लेंगे, उसमें जाएगा थोड़ा सा घी और थोड़ा सा oil, a mix of both, साथ ही में एक जेनरस पिंच सॉल्ट का, और इसे हम इस तरीके से मिला लेंगे, मोए कर लेंगे। ऐसा करने से एक खस्ता बनेगी। और हाँ देखिए, अगर सर्दियों में आप ये बना रहे हैं तो टोटल घी डालेंगे ना तो वो जम जाएगा, इसलिए थोड़ा सा ऑयल और घी दोनों का इस्तेमाल करते हैं। वहीं पर अगर गर्मियां हैं, if you want, आप कंप्लीटली इसको मोए घी के साथ भी कर सकते हैं, दैट्स परफेक्टली ओके। जरा सा पानी, और अब हम बनाएंगे डो। अब khasta kachori बनाते हैं या फिर आप समोसा बनाते हैं, आप देखेंगे डो लगभग सेम है, लेकिन एक बड़ा डिफरेंस होता है। जो kachori का डो बनता है उसके अंदर पानी ज्यादा जाता है, काफी सॉफ्ट होता है। देर थोड़ा एक्स्ट्रा पानी ताकि इसका जो डो बने वो लचीला बने। होता क्या है, इसके अंदर stuffing करनी होती है, इसलिए हमें एक सॉफ्ट डो की जरूरत होती है। थोड़ा सा ये चिपचिपा है, लेकिन हल्का सा ये गूंदेगा तो अपने आप सेट हो जाएगा। There you go, look at this, कितना सॉफ्ट है ये। इसे देंगे 10 मिनट का रेस्ट। जब तक ये रेस्ट करेगा, बनाते हैं हमारी stuffing, यानी प्याज को हमें भूनना है। पैन को गर्म करना है, उसमें जाएगा थोड़ा सा ऑयल। याद रहे, stuffing को भूनते वक्त कम से कम ऑयल का इस्तेमाल करना है, क्योंकि ऑलरेडी kachori फ्राइड है, उसके डो के अंदर घी है, उसकी stuffing ज्यादा ऑयली नहीं होनी चाहिए। हीट द पैन इवनली। प्याज की जो kachori होती है उसके अंदर हींग का फ्लेवर थोड़ा सा हाई होता है। onion की जो स्वीटनेस है वो तो होती है, लेकिन हींग इज वेरी इंपॉर्टेंट, इसलिए हींग, बढ़िया खुशबू। इसके अंदर हम डालेंगे chopped ginger, chopped green chilli, थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सौंफ, Give a quick stir. इसमें हम डालेंगे चॉप्ड onions, साथ ही इसके अंदर जाएगा काला नमक, थोड़ा सा पेपर पाउडर यानी कि काली मिर्च का पाउडर, हल्दी, मिर्ची का पाउडर और हमारा रेगुलर सॉल्ट। देखिए, हमें ना प्याज के अंदर बाइट रखनी है, उसे थोड़ा कच्चा कच्चा रखना है, ब्राउन नहीं करना, लेकिन इतना करना है कि वो स्वेट कर जाए, थोड़ा सा टेंडर हो जाए, दैट्स इट। अगर हल्की आंच पर इसे हम पकाएंगे, प्याज का पानी छूटेगा, कचौड़ी के अंदर जाएगा, वो अंदर से उसे सौगी कर देगी। प्याज तैयार है, गैस को करेंगे बंद। प्याज की जो stuffing है इसे हम फैला देंगे ताकि ये जल्दी ठंडी पड़ जाए। जब तक ये ठंडी होती है, चलते हैं कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स की तरफ ताकि हम जान सकें कि कचौड़ी बनाते वक्त किन बातों का हमें ध्यान रखना है। देखिए, कचौड़ी के अंदर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है दो चीजें, एक उसका डो जो होना चाहिए लचीला और सॉफ्ट, और दूसरा उसको तलना। तेज आंच पे तल दी, अंदर से जो कचौड़ी होगी वो कच्ची रह जाएगी, और वहीं पर आपने कम आंच पर उसे तला तो कचौड़ी तेल पी जाएगी। सो ये एक ट्रिकी सिचुएशन है। इसका मतलब यह है कि मीडियम फ्लेम पर आपको इसे तलना है फॉर अ लॉन्ग टाइम। जब वो फ्लोट करना शुरू कर दिया है, आप उसको गैस को तेज करके उसे अच्छे से ब्राउन कर सकते हैं। अगर आपको khasta kachori चाहिए, आपको ढंग से मोए करना होगा, मतलब डोंट रश थ्रू, आराम से उसे रब कीजिए और तभी वो खस्ता बनेगी। Stuffing के मामले में be as innovative as you can. प्याज जाता है इसके अंदर, आलू डाल सकते हैं आप, इसके अंदर पिट्ठी डाल सकते हैं और आप प्लेन कचौड़ी भी सर्व कर सकते हैं। Stuffing कोई भी हो, अगर stuffing के अंदर खूब सारा पानी या मॉइस्चर है तो अंदर से कचौरी को वो सौगी कर देगी। At the same time kachori की शेल्फ लाइफ को भी वो रिड्यूस कर देगी। प्लेन कचौरी की शेल्फ लाइफ काफी ज्यादा है, एक दो महीने तक बिल्कुल खराब नहीं होगी। वहीं पर जब stuffing आप कर देते हैं, दो से तीन दिन में उसे आप कंज्यूम कर लें। Look at this, stuffing तैयार है, बिल्कुल ठंडी है। अब हमें इस डो के ऊपर जाना है और इसके छोटे-छोटे गोलाकार काटने हैं, जिसे हम कहते हैं लोई, इक्वल साइज की। There you go. अब इसको इस तरीके से फ्लैटन करना है। इसमें जाएगी हमारी प्याज की ये stuffing. इस तरीके से <clears throat> इसे काट देंगे। ये बंद, तैयार।
परफेक्ट। अब हमें इसे फ्राई करना है। नाउ यहां तक आसान है, फ्राई करने में कई लोग गलती करते हैं। बहुत ही हल्की आंच चाहिए, उसके अंदर kachori जाएगी। लाइक आई सेड बिफोर, जब एक बार वो अपने आप गर्म होकर ऊपर तैरेगी तब हमें आंच को बढ़ाना है। तेल हमारा वार्म है। अब ये है हमारी kachori, इसे फ्लैटन करना है इस तरीके से। आप चाहें तो उसे गोल आकार में भी फ्राई कर सकते हैं। फ्लैट करने से होता क्या है कि समतल हो जाता है, ये इवनली पकती है और पकने के बाद थोड़ी सी ये फूलेगी भी। There you go. और ये आखिरी। भूख बढ़ गई है भाई मेरी। गर्मा गर्म कचौरियां डन। देखिए kachori जो है उसको आप अलग-अलग तरीके से सर्व कर सकते हैं। मतलब आप चाहें तो आलू की सब्जी है, छोले की सब्जी है, आप चाहें तो इसे चटनी के साथ थोड़ा सा जैसे चाट बनाते हैं ना, आ, मीठी चटनी, हरी चटनी, दही, उसके साथ, या फिर आप एज इज उसे खा सकते हैं। तो चलिए इसे हम प्लेट करेंगे और मैं इसके साथ सर्व करूंगा ये इमली वाली चटनी और हरी चटनी। अब हरी चटनी और इमली चटनी की अगर आपको रेसिपी चाहिए, जाइए ना मेरी प्लेलिस्ट में आपको डेफिनेटली मिल जाएगी।